नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया मामले में बिहार, यूपी और गुजरात में NIA और एटीएस ने रेड मारी। बिहार के पटना और दरभंगा में छापेमारी की गई। रविवार की सुबह पाँच बजे टीम ने दोनों जगह एक साथ कार्रवाई की है। ये रेड करीब आठ घंटे तक चली। यूपी के बरेली में भी टीम ने छापेमारी की है। गुजरात की लोकेशन का अभी पता नहीं चल पाया है। दरभंगा में बहेरा थाना क्षेत्र में गाजियाना गांव और छोटकी बाजार में टीम ने कार्रवाई की। दोनों गांव से टीम ने पांच युवकों को पूछताछ के लिए अपने साथ लाया गया। चार घंटे चली पूछताछ के बाद टीम ने सभी को छोड़ दिया। इनमें से एक युवक पटना के मदरसे में रहकर पढ़ाई करता था। युवक अरबी भाषा को ट्रांसलेट करने में माहिर है। NIA को इनपुट मिला था कि उसका आईएसआई से कनेक्शन है। इसके बाद ये रेड मारी गई थी। टीम यहां से दो मोबाइल और बैंक डिटेल भी साथ ले गई थी। पटना में टीम ने ये कार्रवाई फुलवारी शरीफ की इमारत शरिया के पास मोहम्मद रियाजुद्दीन कासमी की किताब की दुकान में की। टीम की छापेमारी के दौरान मौजूद पास ही रहने वाले मोहम्मद एमडी आलम ने बताया कि यहाँ एक किताब की दुकान है। ये दुकान मोहम्मद कासमी साहब की है। यहाँ उर्दू अरबी की किताबें मिलती है। टीम किताबों में कुछ ढूंढ रही थी, लेकिन उन्हें कुछ नहीं मिला। हम कासमी साहब को अच्छे से जानते हैं, वो इस तरह के इंसान नहीं हैं। सूत्रों के अनुसार यह कार्रवाई तमिलनाडु से गिरफ्तार किए गए मुमताज अंसारी से पूछताछ में मिले क्लू के आधार पर हो रही है। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।